आज के इस lecture में हम करेंगे construction of a good table यानि कि अगर आप एक table त्यार करते हैं तो उस table की क्या खासियत होनी चाहिए कैसी होनी चाहिए table तो हम कहेंगे good table क्या है ठीक है तो हम लिखने वाले है features features of a good table कि ये good table कैसी होती है तो कुछ points हैं कुछ name हैं को आपको note कर लेना कम से कम 17-18 points है but आप क्या करें 5-10 के बीच में अच्छे-6 points है जो main है काफी important है वो ही याद रखें कि आपकी जो table आप बनाते हो तो वो table होनी कैसी चाहिए सबसे पहले जो title है तो मैं आज में आप नम्मर वाले अलग जुद नहीं है title क्या होना चाहिए title क्या होना चाहिए हमारा वो होना चाहिए as compatible with objective जब आप अपना title decide करते हैं जब आप अपनी firm जो आप table बना रहे हैं उसका जब title decide करते हैं तो वो title कैसा होना चाहिए आपके object से match करता हुआ होना चाहिए और table जब बनाते हो आप जैसे आपने एक table बनाई उसके बिल्कुँ center में लिखना चाहिए आपको उसकी table का title तो title क्या होना चाहिए काफी simple होना चाहिए objective उसके अंदर show होता हो जैसे आपने last time table जब बनाई थी उसमें लिखा था उपर क्या लिखा था production of food grains in India तो देखा आपने को title बनाता था की इस table में क्या है तो हमको क्या है table में आते हुए एक title इस तरह आचे दें जो काफी compatible हो और center में हो, bold हो, अलग से दिखाई दे जाए number 2, comparison comparison करने में असान आपको क्या होना चाहिए? it should be kept in mind that items which are to be compared with each other are placed in column or row close to each other. देखो आप जब बनाई जाती है ऐसे column बनाते हैं ठीक है? इस तरह है आप उसमें इस तरह से बनाते हैं आप यहां पर 2 लिखा है या 5 लिखा है या 8 है इनके बीच में कुछ रिलेशन है ठीक है? क्या मतलब यह राइस का परड़क्शन है तो अधा देख रहे हैं आप 2011 में, 12 में, 2001 2002, 2003 अलगल सालों में अलगल परड़क्शन है आपका तो इन तीनों के बीच में एक रिलेशन आप इस तरह से निकल सकते हैं अब 2 का 5 के साथ क्या रिलेशन है? जरूर रखें, चीक है? नेक्स्ट माइट है मारा आइडल साइज आपका जो टेबल है साइज कैसा होना चाहिए? उसका कम रो एंड कम कॉलम ज़्यादा नहीं होने चाहिए ज़्यादा रो कॉलम होने पर बहुत बड़ी टेबल होगी तो उसको कंक्लूजन निकालना, उसको स्टेडी करना काफी मुश्किल हो जाता है तो इसलिए क्या करें? टेबल को बनाते हुए आप चीज़ों को ध्यान रखें कि आपके टेबल कैसे होने चाहिए? उसका आइडल साइज होना चाहिए कम रो एंड कॉलम रखें, ज्यादा रो, ज्यादा कॉलम ना हो तो ज्यादा होने पर आपको क्या हो सकता है? आपको प्रोब्लम आ सकती है उसको रीट करने, उसको समझने में तो आइडल साइज क्या होता है? कम रो, लो ही को रखें, कम ही रखें, आपकी रो भी और कॉलम भी, ठीक है? नेक्स मेंट हमारा फॉर्थ, वो क्या है हमारा? स्टब्स रो आर वैजी लो, आपको मालूम है, रो थो होती है सबसे, ज़्यादा लंबी होती है, ठीक है? तो आपको क्या देना चाहिए, राइट हैंड साइड में ली दे देना चाहिए, अगर स्टब्स की बात करें, देखो एक रो है, इस तरह से रो होती है, ठीक है? इस तरह से उसमें डेटा फिल किया जाता है, आपने इसका टाइटल है, जो यहाँ पे लिख दिया, किसके अंद आप टेबल के राइट साइड भी लिख सकते हैं, ठीक है, फूड ग्रेंज, ठीक है, यही कहना चाहता है, जो स्टब्स हैं, वो क्या होता है, रो का हमारा क्या होता है, टाइटल होता है, तो रो का टाइटल इस तरफ है, तो आपने उस तरफ भी लिख सकते हो, अगर रो का of 0 हाँ जी तो 0 should be used only to indicate the quantity of a variable otherwise क्या लगाएं आप hyphen लगा दे या na लिखे not applicable या hyphen लगा दे या not applicable लिखे 0 सिरफ quantity नल हो तब ही लिखे 0 किस के लिए use करें quantity के लिए ही use करें कि आपकी quantity real में 0 है मालब उसका कोई production नहीं हुआ जिसके आपको detail नहीं पता तो not applicable लिखे या hyphen लगा देजिए जब आप क्या करें production के लिए use कर सकते हैं सिरफ और सिरफ 0 के लिए quantity of variable अगर कोई चीज है जो बदलती है उसकी quantity के लिए आप 0 use कर सकते हैं otherwise आप minus का निशान यानि कि hyphen और आप na यूज कर सकते हैं not applicable आप यूज कर सकते हैं तो ये 5 features ले आपको और जा देखते हैं आपको बहुत simple simple ही है बहुत असानी से कि आप जब भी एक table बनाने जाएं तो इस table उनाते हुए आपको इन सब बातों को ध्यान में रखना चाहिए next might है हमारा heading six might है हमारा heading हाँ जी जब आप table तेरा करते हो तो एक heading होती है तो आपको क्या लिखें एक singular form के अंदर अपनी ID जो heading हो लिखें किस form में लिखें? singular जैसे आप लिखते हैं good एक होता है goods ठीक है आप पता है ये कौनसी form सही रहे है अगरी है आपको जब भी आप एक table बनाएंगे उसमें आप उपर लिख रहे हो heading में good नहीं भई good लिखोंगे आप लिखोंगे आप बताओ आपको मैंने क्या बोला singular में होना चाहिए यानि कि good लिखना चाहिए नाप की goods नीचे जो goods दिये गए है तो ये नहीं होता नीचे क्या दिये हुए good दिये हुए ठीक है तो आप singular form में दिखें ऐसी है इसका use नाप करें next point है हमारा seventh footnote हाँ जी जब भी आप footnote दें should be given only if needed अगर बहुत ज़्यादा जरूरी है तो ही दें ठीक है और वो भी कैसे लगा के star लगा के कोई एक ऐसा word है टेबल के अंदर जिसको explain करना बहुत जरूरी है तब भी जाके आप उस पर star लगा दें और नीचे footnote में उसको क्या कर दें explain कर दीजिए बिल्कुन सही उसके बाद हम दे रहे हैं units जैसे आप लिखते हो in thousands तो इस तरह से लिख देते हैं in lakh लिख सकते हैं ठीक है ना इस तरह से आप ये भी लिख सकते हो आपको अंदर जो अगर टेबल के वो बार बार जीरो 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 लगाने के जूरत नहीं होगी आप टेबल के उपर लिख दे थर्ड तरी जिरो हैं इसमें मतलब in thousands है या in lakh है in done है तो इस तरह से आपको क्या है अलग से बार बार लिखने के जो नहीं पड़ेगी आप units को बाहर ही measure कर सकते हैं ताकि आपको table लिखते हुए काफी सही रहे आपको असानी रहे आप क्या कर सकते हो percentage यूज कर सकते हो ratio यूज कर सकते हो percentage क्या होता है जैसे 20% है ना 15% और ratio क्या होती है 3 ratio 2 5 ratio 5 तो इस तरह से 5 ratio 4 ठीक है आप ratio का यूज कर सकते हो percentage का यूज कर सकते हो table को जब construct करते हो table को जब तयार करते हो उसके बाद फिर आता है मारा equal point last वो है source of data जुरूर बता दें आपने ये जो data है वो कहां से collect किया है आपको जुरूर देना चाहिए ताकि बच्चों को या क्या भी information जो ले रहा है उसको ये कम से कम वो क्या कर सकता है क्रोस चेक कर सकता है कि आपको जो data है वो कहां से प्राप्त हुआ है तो ये था अगर हम एक table त्यार करते हैं तो good table कैसी होती है उसको construction करते हुए आपको इन बातों को ध्यान में रखना है तो ये थी हमारी features of a good table ठीक है आज हम करेंगे फिर अगला point हमारा वो है हमारा kinds of table next point है हमारा kinds of table यानि कि table कितने परकार की होती है उसके जितने परकार है आज हम उनके बार में study करेंगे सबसे पहले हम बनाते हैं diagram समना देता हूँ आपको diagram बना के present करता हूँ कि आपको table जो है वो कितने परकार की है कितने काइन की है तो मैं लिख रहा हूँ यहां kinds of table इसकी बजाए यहां लेदेता हूँ इसको आप रब कर दीजिए kinds of table ठेक है kinds of table table को तीन category में बाठटा गया है तीन category में इसको divide किया जाएगा तो मैं क्या कर देता हूँ एक part यहां ले लेते हैं एक part इस तरह से तो kinds of table तो table को हम तीन हिस्सों में divide कर दिया तीन तरह से हम construction करते हैं table का सबसे पहला जो इस तरह है वो है हमारा according to purpose यानि कि जैसा हमारा purpose होगा, जैसा हमारा उदेश्य होगा, उसी के हिसाब से हम क्या त्यार करते हैं, अपनी tables त्यार करते हैं Next point है हमारा, according to originality Data की originality के base पर देखा जाता है, कि data कैसा है, उसी के साब से उसके table त्यार होती है और एक होती है हमारी according to construction Construction के हिसाब से, वे हमने जैस तरह से उसको बनाया है, उसको देख करके हम यह बढ़ा सकते हैं कि हमारी table कितने परकार की है ठीक है, तो according to purpose, according to originality and according to construction तीन तरह से हमारी जो table है, वो बनाई जा सकती है बात करते हैं according to purpose, जब according to purpose बनती है, तब कितने types हैं इसके, दो types है पहला है हमारा journal purpose, purpose table, और दूसरा क्या है हमारा, वो है special purpose table, अब आपको समझ में आ रहा है, कि table तीन types में, पहला types according to purpose, और purpose में दो हो गया आपका journal purpose की table, और special purpose की table, अब बात करते हैं according to originality, originality में भी क्या है, आपकी two types की आती है, सरसे पहले आता है original table, और दूसरी है हमारी derived, table, तो according to originality, हमारी table की तिपर कार के होगी, दो, original table and derived table, और according to construction, हमारी ये भी क्या है, two types की है, पहली है, simple और one way table, क्यों है हमारी simple और one way table, और दूसरा होता है हमारा complex table, complex table के आगे तीन पार्ट है, one, two and three, complex table जो है हमारी, वो three types की होती है, वो कौन-कौनसी है, double, दूसरा है tribal, और फिर होता है manifold, तो हमारी जो complex table है, वो तीन तरह की होती है, double, treble and manifold, तो इनके बारे में अब हम one by one discuss करेंगे, सबसे पहले mind में इसका एक चार्ट है, जो वो set कर लीजे, आप इसको note कर लें अच्छे से, screenshot ले ले कि kinds of table क्या होती है, according to purpose होती है, journal purpose और special purpose, according to originality, original table, drive table and according to construction, simple or one way, complex में आती है, double, treble और आपका manifold, तो इस परकार, जो मारी table है, उसके ये types होते हैं आपके, ठीक है, हम इनको one by one discuss करते है, सबसे पहले, हम करते हैं किसकी table की बात, journal purpose table की बात, journal purpose table कौन सी होती है, वो table, जो क्या होती है, journal use के लिए, मतलब आप बनाते हैं, ठीक है, it does not serve any specific purpose, इसका कोई special purpose नहीं होता, ठीक है, यह हम क्या करते हैं, पहले बनाके एक table रख लिए है, उसमें data field कर देते हैं, और उसका paint out ले ले लेते हैं, फिर उसका दुबारा मिटा करके, erase करके, नया data डाल देते हैं, दुबारा फिर बना लेते हैं, अनलब यह काम जो बार-बार चलते ही रहते हैं, ठीक है, ऐसे काम जो form में बार-बार होते हैं, वैसी table आपकी बार-बार बनाई जाती है, तो व हमने कोई special construction तो किया नहीं इसका, तो वो चीज़ें आते हैं, आपकी journal purpose table होते हैं, जो journal ही आम लोगों के लिए बनाई जाती है, यह हमारी दूसरी number 2, special purpose table, अब special purpose है, तो आपको नान से समझ में आ रहा है, कि इस table को बनाने के लिए हमारे पास क्या है, एक special reason होता है, एक purpose ह तो यह table जो है prepare की जाती है, special purpose के लिए जो हमारे mind में होता है, ठीक है, तो इसलिए इस table को present करने के लिए काफी analysis करके, results निकालके इनको तब इनको पेश की जाता है, तो यह समझे लो, कि यह table वैसी है, जो analyze की गई है, ठीक है, analysis के लिए पेश की जाती है, जैसे मान लीजि तो वो एक purpose क्या है, कि हमारा table को बनाने का, बच्चों का results announce करना, तो इसलिए हम क्या कहते है, कि एक special purpose table होती है, जो क्या करती है, हमें यह बताती है, कि finally students में क्या marks मतलब प्रात की है, क्या चीव किया है, उन्होंने ही ठीक है, first, second position बगारा पर चल जाती है, तो यह special purpose के ल वैसा का वैसा table में fit कर दिया, ना कोई arrangement, ना ही कोई उन्हें order में लगाया, हमने जैसा data मिला, वैसे का वैसा table में fit कर दिया, तो क्या होगा, the original table कौन से होती है, in which data are presented in the same form and manner in which they are collected, जैसे collect किया, उसी manner में ही उनको पेश कर दिया, उसी manner में लोगों के सामने हमने represent कर दिया तो data को जैसा data प्लेट हुआ, वैसा ही present कर दिया, ऐसा data क्या कहलाएगा, original takeaways पे, original table कहलाएगी, और drive table में क्या होगा, अगर आप क्या कर दिते हैं, तो हम क्या कर देते हैं, तो हम क्या करेंगे, modified, data को अगर आपने modified कर दिया, तो समझ लीजिए, क्या हो गया, drive table हो गई, किया, change कर दिया, जैसा वो लेकर आएखे, अब वो वैसा नहीं रहा, आपने दिने order दिया, alphabetically order दिया, numerical order दिया, express कर दिया, उसको changes करके, कुछ अच्छे से field करके, आपने उसको change करके, फिल लोगों में सामने present किया, तो उसे modified यानिकी drive table कहते हैं, और अगर simply, original data जैसा अब आज करते हैं according to construction, अब ये table काफी important है, बहुत आपको क्योंकि आपको जब table बढ़नाने पड़ेगी, questions आप solve करेंगे, तो ये according to construction, आपको इसको थोड़ा ध्यान से देखना है, क्योंकि ये table जो होगी आपके लिए काफी फायदे मन है, मैं आपको इसको draw करके आपको बना करके table, फिर समझाता हूँ कि कैसी होती है simple one way table हमारी, ठीक है, हम जी, सबसे बहले बात करते है हमारी simple और one way हमारी table, इसमें क्या किया, मैंने क्या किया, हमने table को दिया, table number, अब एक तो बना चुके हैं, अब आईगी table number 2, table number of students, in a college, ये क्या होगा मेरा, title हुआ, title bold letter में होना चाहिए, साव सुतर होना चाहिए, इस तरह से, हम इसको center में ले ले लगते हैं, और एक table मैं अब draw करने वाला हूँ, मैंने क्या किया, simple और one way, पहले मैं क्या ले रहा हूँ, ये वाले table ले ले रहा हूँ, simple और one way, simple one way मतलब सिर्फ एक ही feature होगी, one way मतलब only single feature वाली table, ठीक है, जिसमें केवल एक ही feature बताई जाएगी, ठीक है, मैंने क्या लिया, इस तरह ले ली class, ठीक है, तो class के अंदर क्या होते हैं, students होते हैं, तो number of students, हाँ जी, सबसे बेरे बात करता हूँ, मैं हमारी B.com, first year में कितने students हैं, B.com first year में भाई, 150, 150 students है, B.com second year में कितने हैं, वहाँ तो 180 हैं, और B.com final year में कितने हैं, वहाँ पर हैं, 220 students, और फिर finally हम क्या बताएंगे, कि हमारे total students कितने हैं, ठीक है, कितने होगे total students, total में लिकर दिया, यहां लिकर नहीं जूतने हैं students, तो total ही आपको उपर लिकर रगा है, तो यहां total total लिकर दीजिए, हाँ जी, total कितने हैं, वही दो, तीन, चार, 550 students, तो इस तरह से हमारे total students कितने होगे, 550, 650 होगे, 650, 650, दो, तीन, चार, 550 होगे, 550 होगे, वह सही था पहले, 550 ही है total, तो यह हुए हमारे number of students, जो अलगले class में हैं, और आपको सिर्फ एक ही feature पड़ा चल रही है, क्या, कि हर class में कितने बच्चे हैं, तो एक single one way table, जिसको हम क्या कहते हैं, simple या one way, जिसमें केवल एक ही feature के बार के बताय जाए, ठीक है, अब बात करत दो features में convert कर देता हूँ, कैसे, अब ध्यान सबेके सभी, हमारे पास क्या है, इस तरह से table थी, मिटाना ही पड़ेगा आपको सा रही है, हंची, table number वही है आपका, अब दो हम बना चुके हैं, अब आईगी वारी table number 3 हो जाएगी, ठीक है, तीसरी table हम बनाने वाले हैं इस बा अब इस बाद दो features होंगी, सबसे पहले हम लेंगे class, ठीक है, उसके बाद number of students, उसके बाद total, number of students में हम दो column रखेंगे, class के लिए column, total के लिए column, but जो wise हैं और girls हैं, उनके लिए हम यहाँ पर क्या कर देंगे, दो column कर देते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम रखेंगे लिए दो column, boys और girls और total हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर होगी class, वही सेम चीज, become first year, फिर become second year, become final और फिर total, ठीक है, अब become first year में total students कितने थे, मान लिजिए, अब हमारे पास हैं, 200 students, तो मैंने का गदी, उनको divide कर दिया, मान लिजिए, 163 boys हैं, और 40 girls हैं, total कितने हैं, 200, ठीक है, अगली class में कितने हैं, यहाँ पर 80 हैं, यहाँ पर 20 हैं, total कितने हैं, 100 हैं, ठीक है, यहाँ पर कितने हैं, 90, और यहाँ पर कितने हैं, 70, यहाँ पर होगे 163, total कितने हुए, इनका total करो, इनका total करो, और इनका total कर लिजिए, इनको और simple बनाना है, तो आप एकाम कर लिजिए, यहाँ 60 कर लिजिए, यह 50 हो जाएगा, है ना, अब इनका total कर दीजिए, 330, इनका total करो, 120, total कितना हुआ, 550, इस तरह से हमारे पास इस बार कितने features हैं, double table में 2 features हैं, हमारे पास हर class में क्या हैं, boys भी हैं, girls भी हैं, तो एक ही table दो features बता रही है, तो क्या हो जाएगी है, double complex table, complex table तो है, बर double है, यह two way हो गई हमारे table, next है हमारा travel, travel मतलब three way table, जिसमें क्या होगी इस बार, एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन features बताई जाएगी, यानि कि boys की आगे दो और features हमें पता चलेंगी, हाँ जी, अब boys में क्या हो सकती हैं, दो features, एक rural हो सकता है, एक urban हो सकता है, एक गाउं के और एक शेहर के, इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इनके दो पार्ट और divide कर सकते हैं, boys के और girls की, urban और rural के अंतर, देखो कैसे, इसी table में हम इसको बना देते हैं, conception कर देते हैं, कैसे, सबसे बहले boys इस तरफ रख लीजिए, girls इस तरफ र हैं, तो उसमें क्या रखेंगे, हम इनके दो portion होर कर देंगे, हंजी, यह हो जाएगा boys, urban and rural, urban and rural, यानि कि गाउं में रहने वाले और शेहर में रहने वाले boys and girls, total कितने हैं, 200, आपके जो boys की संख्या है, वो कितनी हैं, मान लीजिए, हमारे मेंने रखे थे आपके यहां पर 150 और यह हैं 50, तो 150 में आपके two part कर लिजिए, 100 इदर कर लो, 50 इदर कर लिजिए, 150, उनके बज़े 50, 50 में से 25, 25 कर देजिए, ठीक है, तो मेरे ख्याल से अब आपको clear हो गया, कि इस table की जो features हैं, वो कितनी है, boys, number of students है, एक, दूसरा boys, girls है, दो, तीसरा, वो urban और rural भी है, तो travel हो गया आपका, तो एक, दो, तीन features आ गई, इसमें तो यह table क्या बन की हमारे, travel बन गई, same way से आगे भी चल जाए, अपने हिसाब से ले ले जिए, 25 ले ले, 25 ले ले, 25 ले ले, 20 ले ले, 20 ले ले, 20, कोई फर्क नहीं पटता, आप data कुछ भी रसकते हैं, इदर 30 रख 35, 25, 20 अब इनका जो data है मोटवरासा चेंज हो जाएगा बस total में चेंज हो जाएगे आपका बक्की सेम रहेगा ठीक है इस तरह से इनको total कर लेजिए 2, 2, 65 हो गया 2, 2, 2 7, 7 हो गया इनका 3, 5, 105 हो गया इनका 5, 5, 105 हो गया आप इनका total इस तरह से कर लीजिए 20, 40, 60, 80 90 ठीक है इनका total कर लो 30 60, 80, 80 100, 110 ठीक है इनका total कर लीजिए 110, 200, 200, 200 400, total 400 तो यह देखा आपने एक से ज़ादा हो गया, 1, 2, 3 simple में एक था complex में वहले डबल किया, हमने 2 किया अब हमने 3 कर दिया, अब manifold manifold में क्या होगा, इससे भी आगे अगर इससे भी ज़ादा आगर nightable की features होती, तो क्या बन जाता हो हमारा manifold बन जाता है, अब इससे एक feature और क्या बना सकते हैं, हम जी college में बढ़ने वाले लड़के लड़कियां गाउ में रहने वाले लड़के लड़कियां और उसके बाद शादी शुदा और unmarried, every wife शादी वाले होगे, एक तो married अगोते हैं, unmarried, तो वो दो भी हो सकते हैं तो वो बन जाएगी हमारी कौन सी feature बन जाएगी, many fold बन जाती है आईए, जानते हैं कैसे इसमें हम देखते हैं अभी किस तरह से हमारी बनेगी, many fold अभी इसी में ही हम एक पार्ट और कर सकते हैं ठीक है, तो हमने क्या करने वाले हैं इसमें एक पार्ट और बनाने वाले हैं आप देख लें ध्यान से table को हमने क्या किया, इसकी एक feature बनाई number friends, फिर बनाई boys and girls फिर बनाई urban and rural अब इसका एक portion और करने वाले हैं ठीक है, वो क्या होगा हमारा married और unmarried तो मैं एक portion और कर देता हूं इसका अब आपको clear हो रहा होगा एक table की कितनी features हो गई है married, unmarried married, unmarried married, unmarried ये भी married और ये unmarried, ठीक है इस तरह है, बाकी same रहेगा वही, become first year में हाँ जी, कितने students है become first year में, फिर उसमें से boys कितने हैं और urban कितने हैं, और married कितने हैं married हैं सिर्फ 3 unmarried हैं 5 इस तरह हैं से, आप data fill करें और फिर इनके total आप बता सकते हैं ये जो data होगा, ये जो table बन रही है ये क्या हो गई, manifold हो गई एक से ज़्यादा features को बताने वाली table क्या कलाएगी तीन से भी ज़्यादा, वो क्या कलाती है, manifold अगर एक feature है तो simple, one way दो feature है तो double तीन feature है तो treble, और तीन से भी ज़्यादा है तो बन जाती है मैनी फोल्ड टेबल इस परकार आपको समझ में आया कि टेबल की कितने टाइप्स होते हैं उन्हें किस परकार तियार किया जाता है थेंक तुछ लेक्स